हमारे चैनल पर स्वागत है और अगर आप हमारे चैनल पर नए है देखे सब्सक्राइब का लाल बटन वेल आइकन प्रस कर देज़ेगा ताकि आपके वीडियो के सुचना हमेशा मिलती रहे देखिए अच्छे अच्छे वीडियोज हम बनाते रहते हैं आप जिस स्टॉक के बारे में देखना चाहिए जानना चाहिए जरूर आप अरवेविव देख सकते हैं अगें हम करेंगे जो चुप के बारे में बात करेंगे ITC Limited है ITC Limited एक जवादस स्टॉक FMCG की अपनी इंडिस्ट्री नंबर वन कमपनी है जुलाई 4, 2019 दो बच के 45 मिनट आज जो BSC पे भाव चल रहा है वो 270 रुपए 40 पैसे और साल का लोग बनाया था इसने 262 और हाई था 322 के आसपास और 3,49,192 की कैपिटल है और P Ratio 26.78 का है EPS है 10 रुपए 33 पैसे Price to book है 5.72 डिविरी कितनी शांदार है 72% के आसपास है और डिविडेन एक शांदार डिविडेन पे करता है एक साल में अगर हम रिटन यहाँ पे देखें तो 4% के आसपास है और 6 महीने में 0% के आसपास के रिटन है तो एक शांदार Market Cap के साथ एक बड़ी कमपनी है अब इसमें बजट भी आने वाले है तो ज़रूर बजट का जो प्रभाव है इन कमपनियों पे ज़रूर पढ़ता है उसका रीजन है क्योंकि इसका जो टॉप सेग्मेंट है वो तबाको सिग्रेट से मतलब सिग्रेट बनाती है और भी डाइबसिफाई कमपनी है FMCG में सिग्रेट के अलावा खाने पीने की बस्तु हैं पर्फियूम औगेरा, स्टेशनरी की भी बहुत सारे प्रोड़क्ट से हमें पिछले वीडियोम भी मेंशन किया हुआ था तो वो उसका परसंटेज कम है और अग्रिकल्चर बिजनेस में भी है होटल लाइन में भी है तो उनका अभी कम है लेकिन सबसब ज़्यादा जो इनकी रेवेन्यू आती है वो सिग्रेट से आती है तो जिस दिन सिग्रेट के मुखाबले इनका ज्यादा रेवेन्यू हो जाएगा इन जो डाइबसी जो बहुत सारे प्रोड़क्ट से है खाने पीने की और एग्रिकल्चर से तो इस कमपनी में जबर्दस तेजी आएगी और अच्छे रिटन की संभावना है लेकिन फिलाल हम एक शॉट टर्म के लिए बात कर रहे हैं कि अभी जो अपने हाई से 322 से नीचे आए क्योंकि ऐसी कमपनियां लो रिस्क और हाई रिटन वाली है कि ये बहुत ज्यादा कुछ भी हो जाए मार्केट में बहुत ज़्यादा तूटने वाली नहीं है किसी प्रकार से टैक्सेज वगारे लगने से इन पर प्रभाव पड़ता है और इनके शेर प्राइस में भी गिरावट अच्छी खासी आती है लेकिन उतनी नहीं कि आपका आधा पैसा हो जाए इतना कभी नहीं होगा तो यहाँ पर अभी हमें 270 रुपय के भाव पर मिल रहा है चाहें तो कुछ इसमें जो इच्छुक हो बिंदास ले सकते हैं और बजट के बाद इसके इस तिन रणायक होगी कि थोड़ा अगर इसके अनुकूल नहीं आया बजट या किसी पिकार की टैक्सेज में पढ़ोतरी हुई इन कमपनियों पे तो इनकी कमपनियों की प्रोडेक्स में तो इनमें थोड़ी सी गिरावट और आ सकती है लेकिन बहुत ज्यादा नहीं आयेगी और अगर कुछ अच्छा रहा तो 300 पार होने में इसको समय नहीं लगेगा ये तो गरंट केक है एक तरीके से हाला कि मार्केट है मार्केट में कुछ भी संभाव है तो चलिए कुछ फंडमेंटल्स में आपको दिखा देता हूँ और अगर हम मार्च 18 से मार्च 19 याने यर ओन यर कंपेर करते हैं तो नेट सेल्स में 12.69% की अपसाइड है और वहीं पे ऑपरेटिंग प्रॉफिट में भी 10.32% की अपसाइड है इंट्रेस्ट भी कम हुआ है 66.70% की अपसाइड है और नेट प्रॉफिट में भी 18.73% की जबरतस अपसाइड है और मार्जिन में यहाँ पे 0.87% की थोड़ी से डाउन साइड है अगर हम क्वाटरली देखें 18 से मार्च 19 में कंपेर करते हैं तो यहाँ पे अगें एट सेल्स में 6.38% की अपसाइड है अपरेटिंग प्रॉफिट में 5.68% की अपसाइड है और नेट प्रॉफिट में भी यहाँ 8.50% की अपसाइड है और मार्जिन में थोड़ी से गिरावट है तो बेहतरीन कंपनी और डिविडेंट कितना शांदार पे किया था पांच रुपए प्रॉफिटर पैसे के हिसाब से परश्यर के हिसाब से बाइस मैं दोसार आउन ने इसको भी दिया और हर साल पे करती है तो जो लोग शॉट टर्म के लिए भी या लॉंग टर्म के लिए भी लेना चाहा है तो बहुत अच्छी कंपनी अच्छी अपॉर्चनिटी है दिकच कंपनी है लो रिस्क और हाई रिटर्न वाली बात है यहाँ पे तो मैं आज वीडियो यहीं पर अपना वाइंट आप करूँगा क्योंकि एक्सलेंट क्वालिटिक कंपनी है इसमें आख मून के पैसा डालने वाली बिंदास रिस्क लेने वाली बात हो जाती है देखे रिटर्न ओन कैप्टल एंप्लोई कितनी शांदार है 47.25% की रिटर्न ओन एक्विटी 23.78% की है और फिनेंशल हम देखे चुक है रिटर्न थोड़ा सा हम 10 सालों के अगर हम देखे तो 10 सालों में 333% की रिटर्न अभी भी है 5 सालों में 24% के 4 सालों में 31% के 3 सालों में 13% के 2 सालों में 17% के नेगटिव है एक साल में 4% के बाकी हम देखी चुके हैं 6 मन्त के भी तो इसमें शॉर्ट टर्म के लिए भी बाई कॉल है और लॉंग टर्म के लिए तो भर के रखिए आप भर के रखिए जब भी मौका मिले आप ऐसी दिगज कमपनियों में भरते जाएए पता नहीं कब भागना शुरू करते हैं और आपको अच्छा एटन बना के दे चलि मैं अपना वीडियो बाईन अप करता है थैंक्यो फर वाचिंब इस वीडियो फ्रेंग्स